तो कल रात कल की 2898 AD के मेकर्स ने अश्वत थामा को लेके एक टीजर रिलीज किया जो कि एक कैरेक्टर इंट्रोडक्शन ही था जो कि पिछले साल इसके आये ग्लिम्स से सिर्फ 6 सेकेंड चोटा था जहाँ पे आमिता बच्चन का ऐजा अश्वत थामा फर्स्ट लुक हमें द देखने को मिलता है तो शुरुआत करें इस टीजर के फर्स्ट शॉट से ही तो फिर यहां हम देखते हैं कि अश्वत थामा शीवलिंग के पास में बैट के अराधना कर रहे होते हैं और यह शीव मंदिर काफी खंडर पड़ा हुए मूर्तिया तुटी पड़ी है जिससे य यह मालू पड़ता है कि यह अपने प्रभास नहीं है क्योंकि मूवी में प्रभास का नाम भैरवा है खेर यहां पर आके यह लड़का हिंदी इंग्लिश और बाके के चार लेंग्वेजे में अमिता बच्चन के केरेक्टर अश्वत हमा से बात करने के कोशिश करता है तो यह चीज तो हमें यह दर्शाती है कि यह मूवी पैन इंडिया निवल पर बन रही है बट यह चीज हमें एक और चीज सिनिफाय करते है कि जब स्टार्टिंग के सीन में बच्चे के दो अलग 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 लेंग्वेजे से बात करने के बाद भी अश्वत हमा कोई भी रिय अलम कनड़ा अब किसी मूवी में मल्टिपल लेंग्वेज यूस करना है इंडिया में शायद से पहली बार हुआ है ना इसके बाद इस ग्लेंप से टीजर जो भी से हम कहें इसमें हमें अश्वत हमा ये भी बोलते हुए दिखते हैं कि अब मेरे अंतिम्यूद्य का समय आ है तो सवाल ये कि उन्हें कैसे मानूपड़ा कि अब उनके अंतिम्यूद्य का समय आ चुका है तो अगर आप नोटीस करोगे तो फिर इस पूरे ग्लेंप सेपने कोई एक चीस काफी कंसिस्टेंट दिखाया गया है जो कि है श्यूलिंग पे गिरने वाला पानी बच्चे क इसके बाद में एक टाइम ऐसा आता है कि अचानक ते उस श्यूलिंग पे पानी गिरना बंद हो जाता है जिसे देखके अश्वता माUँ बडब करथे वए बच्चे को बीच में ही रोक के वहाँ जाके चेक करते हैं और बोलते हैं कि अब अंतिम युद्ध का समय आ गया है So most probably वो पानी इंडिकेशन होगा कि अब उनके युद्ध का समय आ चुका है जब वो गिरना बंद हुआ इसके अलावा हम यहाँ पे नूटिस कर सकते कि अश्वतामा ने जो पट्टी बान दी है माते पे उसमें से ब्लीडिंग भी हो रही है अब इसके बारे में हम आगे बात करेंगे लेकिन उससे पहले हम लोग बात कर लेते हैं इस सीन की जो की one of the most important part है इस glimpse का तो फिर अश्वतामा का यह यंग एज का लुक जिसे काफी लोग अभिशेक बच्चन भी समझ रहे हैं बट आइटिंग अगर यह अभिशेक बच्चन होते तो फिर उनका नम काफे पहले ही इसके कास्ट में आ जाता और पीछे ये रथ भी अपने को देखने को मिलता है इसके अलाव यहाँ पे अपने को अश्वतामा के सर पे एक मड़ी भी देखने को मिलती है and cut to the next scene अपने को यहाँ पे अश्वतामा का बीना मड़ी का लुक देखने को मिलता है और साथ ही में हमें यह आपर यह भी देख सकते हैं कि उस मढ़ी के जगा पे काफी जादा घाओ है तो इसी घाओ के वज़े से इस तीन में जब अशोथामा पटी लगाए रहते हैं तो उनके पटी पे अपने को bleeding देखने को मिलती है अब यह मढ़ी क्यों निगली अफर निकाली गई इसको explain करने के लिए अपने को महाभारत की टाइम पे जाना पड़ेगा जहां मैं अपने थोड़े बहुत ग्यान का यूज करने वाला हूँ जिसके बद श्री कृष्ण अश्वत थामा को स्थाप देते है कि अब तुम कल्युक के अंत तक बिना मढ़ी के यहाँ वाँ ऐसे ही भटकते रहोगे भूख प्यास बिमारी बुढ़ापा ये सब तुमें लगेगा लेकिन तुम मरोगे नहीं और अगर आपको नहीं पता तो फिर इस मढ़ी की पावर सी यही थी कि वो अश्वत थामा को दुख दर्द पीडा से एकदम दूर रखता था एक टैप से वो उसको इन्विजिबल बना देता था खेर इसके बाद में अश्वत थामा अपने इस पाप के लिए अपनी मणी खुदी निकाल के भीम को दे देता है जो कि उसके पास पैदाईशी थी जिसके बाद में भीम द्रोपदी का गुस्ता शान्त करने के लिए वो मणी उसको दे देता है एन देंद रोबदी उस मणी को युदिष्टिर को दे देती है क्योंकि उन पाचों में सबसे बड़ा बेटा युदिष्टिर था और युदिष्टिर को धर्मराज के नाम से भी जाना जाता है इसलिए वही सबसे सही इंसान होगा इस मणी को समहलने के लिए खेर अब ये सारी बाते सुनने के बाद में अब आपको ये भी मालूम पढ़ गया होगा कि इस टाइम पे अब अश्वत थामा इतना बूड़ा क्यों हो चुका है और साथ ही में ये जखम भी उसे क्यों लग रहे है क्योंकि अब कोर्स उसके पास अब तक मड़ी और उसकी पावर्स नहीं थी बट इस ग्लिम्स के अगले सीन में हम देखते कि अश्वत थामा ने इस मड़ी को पहन लिया है जिसके बाद में अब उसके सारे जखम भी हील हो चुके है अब I don't know कि अश्वत थामा के पास में ये मड़ी कैसे आती है में भी ये हमें मूवी में क्लियर करें इसके अलगा इस सीन में हम मड़ी के साथ में एक कमान भी अश्वत थामा के हाथ में देख सकते है जो कि साइज में काफी जादा बड़ी है अब इस इंट्रोडक्शन ग्लिम्स में अपने को सिर्फ अमिता बच्चन ऐजा अश्वत थामा देखने को मिलते हैं बट अगर आपको नहीं पता तो फिर ऐसा कहा जाता है कि इस कली और कलकी के युद्व में साथ और चिरन जीवी शामिल होने वाले है जिसमें बचरंग बली भी शामिल है तो अभी तो इसका आइडिया नहीं है कि इस मूवी में अपने को क्या-क्या और कौन-कौन देखने को मिलेंगे बट जितनी भी चीज़े हम लोग ने इस मूवी को लेकि अब तक देखी है वो काफ़ी जादा फैसिनेटिंग है मैं तो काफ़ी जादा इंट्रेस्टेड हूँ इस मूवी को लेकि बस इसका वी एफेक्स पाटी रूप समहाल ले खरी से एक मिनट दस सेकेंड वाले इंट्रोडक्शन ग्लीम्स में हम लोग और भी क्या ही बात कर सकते हैं खर आगे चलके देखते हैं कि इस मूवी को लेकि अपने को और भी क्या क्या देखने को मिलता है और फाइनली यह कभी रिलीज होने वाली है क्योंकि और इसके काफ में सारे डेट्स चेंज हो चुके हैं और इस इंट्रोडक्शन ग्लीम्स में भी अपने को कोई भी डेट कंफर्म नहीं की है तो आपको कह लगते हैं इन सब चीजों के बार में मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और अगर वीडियो अच्छा लगिए तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्स्क्राइब कर देना और अगर आपने तक मेरी याली वीडियो नहीं देखी तो फीसे भी चेक आउट कर लेना बाकी मिलूँगा मैं आपको अगली वीडियो में तब तक के लिए डड़ा